हेलो दोस्तों, welcome to civil wale here. तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग सीखने वाले हैं, how to measure plaster work. ठीक है, कोई भी plaster work हो उसको कैसे मेजर कर सकते हैं और उसके बाद उसका rate कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है, तो मैंने एक रूम बनाया है, यहाँ पे एक रूम का डायग्राम मैंने बनाया है। ये 10 बाई 12 का एक रूम है, यानी कि 10 फीट बाई 12 फीट। ठीक है, 10 फीट ये वाली वॉल है इसकी, 12 फीट ये वाली, और 12 फीट के सामने वाली ये भी 12 फीट हो जाएगी, और 10 फीट के सामने वाली ये भी 10 फीट की वॉल है। ठीक है, अब ये इस कमरे का फ्रंट है, तो यहाँ पे एक डोर लगी हुई है और एक विंडो लगी है। ठीक है, तो अब हमें करना क्या होगा, इस पे plaster, सपोज करो plaster हो गया है, तो उसको मेजर कैसे करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इससे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आपको civil engineering से रिलेटेड वीडियोज़ मिलती रहे। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे डोर का साइज लिया है three feet six inch by eight feet, यानी कि ये जो डोर है इसका साइज है थ्री फीट सिक्स इंच इसकी विड्थ है, और इसकी हाइट जो है ऊंचाई वो आठ फीट है। ठीक है, और ये विंडो है, विंडो का साइज मैंने लिया है six feet by five feet six inch, यानी कि सिक्स फीट जो है ये विंडो चौड़ी है ऐसे, और इस विंडो की ऊंचाई जो है वो है फाइव फीट सिक्स इंच, यानी कि साढ़े पाँच फीट। ठीक है, और ये जो मकान, ये ये जो कमरा है, ठीक है, इसकी मैंने हाइट ली है ग्यारह फुट। ठीक है, तो देखते हैं कैसे कैलकुलेट करते हैं कि हमें plaster work मेजर करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो वॉल है सारी, इनका एरिया हमको निकालना पड़ेगा। एरिया निकालने के बाद ये जो विंडो है और ये जो डोर है इनको माइनस करके निकल जाएगा हमारा। ठीक है, तो देखते हैं कैसे निकलेगा। सबसे पहले क्या करना है, टोटल लेंथ ऑफ वॉल निकाल लेंगे। दस फीट की ये वॉल है, बारह की ये है, ये दस की, ये बारह की। तो ऐसे मैंने निकाल लिया यहाँ पे total length of wall ten twelve plus ten plus twelve. ठीक है, तो टोटल लेंथ कितनी आ गई, फोर्टी फोर फीट। ठीक है, और इस कमरे की जो हाइट थी, इन दीवारों की हाइट कितनी थी, मैंने लिया था ग्यारह फुट, ये रहा, तो मैंने यहाँ लिख दिया ग्यारह फुट हाइट। तो टोटल एरिया निकालना है अब हमें। एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इंटू हाइट, क्योंकि कमरे की क्या है, इस दीवार में क्या है, लेंथ है और हाइट है। ठीक है, तो length into height, total length हम पहले निकाल चुके हैं forty four foot, forty four foot into ग्यारह फुट हाइट, और इनकी मल्टीप्लाई करने के बाद आ गया four eight four feet square. ये आ गया इसका टोटल एरिया, यानी कि ये जो एरिया आ गया, अब हमें इसको क्या करना है, plaster करना है। ये हमने मेजर कर लिया। क्या इसी को plaster करना है? नहीं, इसको नहीं plaster करना, क्योंकि अभी तो इसमें तो ये भी वॉल की हमने पूरी ले ली ना, अभी तो हमने कुछ इसमें से माइनस किया ही नहीं, डिडक्शन भी तो करना बाकी है अभी डोर का और विंडो का। अब डोर का साइज़ क्या था और विंडो का साइज़ क्या है, देखो डोर का साइज़ क्या है, three feet six six inch into eight feet, ठीक है। तो एरिया निकाल लो, पहले डोर का एरिया निकाल लेते हैं। साढ़े तीन फीट की है ये, ये थ्री फीट सिक्स इंच को हमने साढ़े तीन फीट लिख लिया, क्योंकि ये जो सिक्स इंच है इसको ट्वेल्व से डिवाइड करने के बाद आ जाता है पॉइंट फाइव, ठीक है। तो थ्री पहले से था हमारे पास, तो आ गया कितना, three point five feet into eight feet. तो इसका एरिया कितना आ गया, अट्ठाईस फीट स्क्वायर। किसका एरिया, डोर का एरिया, इस डोर का, ठीक है। अब विंडो का साइज हमारे पास क्या दिया है, six feet by five feet six inch, ठीक है। इसको भी मैंने ऐसे कन्वर्ट कर लिया, इधर इंच को फीट में करने के लिए ट्वेल्व से डिवाइड कर दिया। तो इसका एरिया निकाल लो, विंडो एरिया ऑफ विंडो का निकाल लिया, तो आ गया कितना मल्टीप्लाई करके थर्टी थ्री फीट स्क्वायर, ठीक है, यहाँ तक, ठीक है। तो टोटल डिडक्शन कितना हो गया अब, यानी कि जो एरिया इसका विंडो का आया था, वो डोर का और विंडो का जो एरिया आया था वही तो डिडक्ट होगा इसमें से। तो एरिया ऑफ डोर कितना आया था, अट्ठाईस, एरिया ऑफ विंडो आया था थर्टी थ्री फीट स्क्वायर, तो टोटल डिडक्शन हो जाएगा अट्ठाईस plus thirty three is equal to sixty one feet square, यानी कि इतना डिडक्शन हो जाएगा इस एरिया में से, टोटल एरिया में से। तो total area to be plastered, जो हमें plaster करना है एरिया, वो वो कितना है, वो है फोर एट फोर में से माइनस कर दिया ये टोटल डिडक्शन, तो कितना आ गया माइनस करने के बाद four twenty three feet square आ गया। तो यानी कि ये एरिया अब हमको क्या करना है, plaster करना है। ये एरिया plaster जो हुआ है हमने इसको मेजर कर लिया, यानी कि ये 423 फीट स्क्वायर का एरिया है, ठीक है। अब हमें अगर इसका rate निकालना है कि rate कितना होगा, अब वो अकॉर्डिंग टू rate मैटर करेगा कि rate क्या है। जैसे कोई भी मैसन अगर plaster करता है इस कमरे को तो कितना rate ले रहा होगा। सपोज करो अगर वो rate ले रहा है कि सात रुपये ले रहा है वो एक फीट स्क्वायर plaster करने के लिए, तो 423 को फीट स्क्वायर को plaster करने के लिए कितने रुपए लेगा वो, उनतीस सौ इकसठ रुपीज़ लेगा, ठीक है। तो ये तो मैंने निकाल दिया इसमें कि 423 फीट स्क्वायर एरिया plaster करना है, ठीक है। इसको मेजर करना तो हमें आ गया। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ये जो 423 फीट स्क्वायर एरिया है plaster जो हमने करना है, इसमें कितना सीमेंट, सैंड एंड वाटर लगेगा, यानी कि मटेरियल की कितनी रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट वीडियोस पे बनाऊंगा। सो थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।